भी अक्सर ये सोचते हैं कि ऑयल इतना ज़्यादा इफेक्ट क्यों करता है Global Economy को, क्यों इतना ज़्यादा शोर मचने लग जाता है, क्या इनकम पे इसका असर होता है, क्या जॉब पे इसका असर होता है। किसी भी इकोनॉमी को, इवन Global Economy हो या लोकल इकोनॉमी हो, ऑयल का इतना ज़्यादा असर या crude oil जो है उसका इतना असर या उसके दामों का इतना असर हमें क्यों सुनने को मिलता है, आइए जानते हैं आज के लेक्चर में। अगर आप मुझसे Unacademy पे पढ़ना चाहते हैं तो आप Unacademy पे मुझसे कॉमर्स और पेपर वन पढ़ सकते हैं। अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं और आप Subscription ले सकते हैं जिसका कोड है SGRYT, इस कोड के थ्रू आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही साथ जो फ्री क्लास होती है उसको ज़रूर ज्वाइन करा करिए। ये फ्री क्लास जो है रात को रोज़ दस बजे होती है UGC NET. वर्ल्ड ना आज उतना डिपेंडेंट नहीं है जितना उन्नीस सौ सत्तर के ज़माने में ऑयल पे हुआ करता था, क्योंकि तब जो है एक वॉर हुई थी। अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं ज़रूर पढ़िएगा। योम किपुर वॉर हुई थी नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, जिसने अरब स्टेट के ऊपर इतने एम्बार्गो लगाए कि इन्फ्लेशन डबल डिजिट तक पहुंच गया था। हालांकि मार्केट्स आज इतने ज़्यादा जो है ऑयल पे डिपेंडेंट नहीं है। आप देखते हैं रिन्यूएबल की इतनी बातें चलती हैं, इतनी बातें चलती है कि भाई कैसे जो है वो एक पैराडाइम शिफ्ट जो है वो आ रहा है, कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ दुनिया जो है वो आगे जा रही है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा था कि दो हज़ार पचहत्तर तक इंडिया जो है कार्बन न्यूट्रलिटी को अचीव करेगा। लेकिन रशिया यूक्रेन के इस कॉन्फ्लिक्ट ने कहीं ना कहीं इस चीज़ को साफ सबके सामने ला के रख दिया है कि ये जो स्टबर्न क्रेविंग है ना, ये कहीं ना कहीं जो है हर इकोनॉमी को बर्बाद करने के लिए आज काफ़ी है। So this is one of the reason. कुछ फंडामेंटल्स पे ध्यान देंगे जो कि थोड़ा अकेडमिक एस्पेक्ट है, और कुछ स्टोरी फॉर्म पे भी ध्यान देंगे। देखिए ये जो शिफ्ट है आज देखा जाए तो जो बड़ी रिच कंट्रीज़ हैं वो कहीं ना कहीं ना अपने पैटर्न में एक बदलाव लेके आ सकती है, अपनी फैक्ट्रीज को एफिशिएंट बना सकती है और बना भी चुकी है कहीं ना कहीं। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में उनके पास न्यूक्लियर के सोर्सेज भी हैं, वो ऑब्वियसली ऑयल से कोल पे शिफ्ट हो गई, जो है नेचुरल गैस पे जो है शिफ्ट हो गई, तो उनकी डिपेंडेंसी ऑयल पे जो है वो कम हुई है। लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज़ के साथ ऐसा नहीं है। और साथ ही साथ एक एक प्रॉब्लम ये भी है कि क्योंकि वहाँ बड़ी इंडस्ट्रीज़ होती हैं तो उनको भी अभी भी ऑयल की जो कीमत है ऑब्वियसली वो चुकानी पड़ती है और अच्छा खासा इंपोर्ट करना पड़ता है। तो अगर कोलंबिया यूनिवर्सिटी की एक स्टडी के बारे में देखें तो एक बात बोली जाती है कि भाई एक ज़माने में जिस इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए आपको प्रति एक बैरल पे जो इकोनॉमिक ग्रोथ मिलती थी, आज वो वर्ल्ड इतना एफिशिएंट ज़रूर हुआ है कि हाफ ए बैरल पे वो इकोनॉमिक ग्रोथ मिल जाएगी। तो ये बात है, लेकिन अभी भी हाफ ए बैरल भी एक बहुत बड़ा नंबर है जो कि कहीं ना कहीं ऑयल पे डिपेंडेंसी को दर्शाता है। अब कुछ एनालिस्ट ये कहते हैं कि पिछले कुछ वर्षों में ये देखा गया है कि जो आने वाले ऑयल शॉक्स हैं उससे निपटने के लिए वर्ल्ड कहीं ना कहीं तैयार है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन को या पिछले दो साल को देखा जाए तो इकोनॉमी को इसने इफेक्ट किया है, लेकिन इकोनॉमी आज उतनी ज़्यादा ऑयल कंज्यूमिंग इकोनॉमी नहीं है, उसका जो ऑयल पे एम्फेसिस है वो ज़रूर कम हुआ है। लेकिन ये चीज़ दो हज़ार इक्कीस में देखा गया कि अगेन एक रोरिंग डिमांड आई और crude oil के प्राइजेस में भी अब हुए, और पिछले अगर आप दो हज़ार इक्कीस के मुकाबले दो हज़ार बाईस को देखते हैं तो पचास परसेंट और प्राइजेस जो है वो राइज हो चुके हैं। तो ये जो शिफ्टिंग ऑयल डिमांड है ये डिफिकल्ट है इन द शॉर्ट टर्म, क्योंकि इसके लिए ट्रिलियंस ऑफ डॉलर चाहिए। अगर आज के समय में आप ये चाहते हैं कि हम ऑयल से सीधा शिफ्ट करके जो है वो रिन्यूएबल्स पे आ जाएंगे तो इसके लिए आपको अपना पूरा इकोसिस्टम बदलना होगा। तो आज जैसे कई बार ये बात बोली जाती है, अभी रिसेंटली आपने सुना होगा कि यूरोप के बहुत सारी कंट्रीज़ में ये बात बोली गई कि आज जो रशिया जो अटैक कर रहा है उसको फंड इनडायरेक्टली हम ही कर रहे हैं उससे ऑयल लेके। जर्मनी जिसकी 40% तक सप्लाई जो है वो रशिया से आती है, तो वो पल में इसे चेंज नहीं कर सकता, जो मर्जी जो है वो कर ले उसके लिए। उसके लिए उसको ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बदलना होगा, जैसे व्हीकल्स है, इक्विपमेंट है, आपकी रिफाइनिंग है, केमिकल्स है, ऑयल मार्केट्स, कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें बदलना इतना शॉर्ट टाइम में आसान नहीं है। दूसरी चीज़ जो पेट्रोल पंप एंगर है, आप देखिए एक चीज़ बड़ी सही है कि पिछले कुछ समय में आप देखोगे जो अमेरिका के अंदर है कि American are driving less, airlines जो है वो बड़े चार्जेस जो है हायर चार्जेस फेयर पे जो है उनसे ले रही है। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि जो पेट्रोकेमिकल्स यूज़ होते हैं प्लास्टिक्स में, क्रॉप फर्टिलाइजर्स में, जो फ्यूल बर्न होता है simply to ship goods around the world, crude oil derivatives जो है वो एक बहुत बड़ा हिस्सा है। और at the end of the day इसकी कॉस्ट कौन देगा? हम और आप, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन से लेके हर वो चीज़ कहीं ना कहीं ऑयल पे निर्भर है और इसीलिए उसकी फाइनल कॉस्ट हमेशा एक कंज्यूमर चुकाता है। जैसे पिछले कुछ समय में हमने देखा कि चुनाव थे तो पेट्रोल के प्राइसेस जो है वो नहीं बढ़े। अब सरकार ये कहती है कि पेट्रोल कंपनियां खुद ही ये सब बढ़ाती है, लेकिन अंदर खाने हम सब जानते हैं कि कौन इसको जो है कंट्रोल कर सकता है और कितने अच्छे से कर सकता है कि चार महीने पेट्रोल के प्राइसेस नहीं बढ़े थे, फिर उसके बाद सीधा डीजल में पच्चीस रुपये जो है वो बढ़े, जो थोक थोक के भाव जो है जो डीजल लिया जाता है होलसेल में लिया जाता है। और उसके अलावा फिर आप देखेंगे आप ग्रेजुअल इंक्रीज होगी। देखिए ये दस रुपये कम से कम बढ़ के आपको आने वाले समय में छोटी-छोटी डोजेज में मिलते रहेंगे और ये दस रुपये बढ़ेंगे, इसका कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ऑब्वियसली जो इंटरनेशनल मार्केट्स है उसमें दाम जो है जिस कदर क्रूड के बढ़े हैं पिछले कुछ समय में, तो इससे निपटना इतना आसान नहीं है। और इसीलिए एक फिस्कल डेफिसिट का जो मामला है कि जैसे जितना ज़्यादा पेट्रोल कंपनियों को होल्ड किया जाएगा उतना ज़्यादा जो है कि भाई सरकार कहेगी प्राइस मत बढ़ाओ, तो जितना ज़्यादा पेट्रोल कंपनीज होल्ड करेगी और जितने ज़्यादा मार्केट में क्रूड के दाम बढ़ते हैं उतना ही वित्तीय घाटा बढ़ता जाता है, उतनी इन्फ्लेशन रेट बढ़ती जाती है। जैसे अमेरिका का मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि फेड ये एस्टिमेट करता है कि हर दस डॉलर पर बैरल अगर जो आपके प्राइजेस में एस्टिमेट में जो है प्राइजेस इंक्रीज होते हैं तो ये ज़ीरो पॉइंट वन परसेंटेज जो है जीडीपी ग्रोथ के ऊपर उसका असर डालता है, उसको कम कर देता है और इन्फ्लेशन को बढ़ा देता है ज़ीरो पॉइंट टू से। यही जो है यूरोप का मानना है, यूरोजोन का, कि ये रूल ऑफ थंब है कि अगर दस परसेंट राइज होगा ऑयल के अंदर या उसके दामों में तो प्राइस जो होगा यूरो टर्म्स में उसके मुकाबले, तो इन्फ्लेशन जो है वो ज़ीरो पॉइंट वन से ज़ीरो पॉइंट टू पॉइंट पे चला जाएगा। So this is the reason कि यूरोप के जो ऑयल इंपोर्टिंग नेशंस हैं कहीं ना कहीं they are racing of racing to offer motorist fuel rebates and other concessions, mindful of how their anger can spill over into the wider protest as it does with the yellow vest movement in the France bank. आप इसके बारे में पढ़ सकते हो कि जो फ्रांस के अंदर येलो वेस्ट मूवमेंट हुआ था। एक्चुअली यहाँ ये कहने की जरूरत हो रही है कि देखो हमें ये बात समझनी होगी कि सीधे तौर पे रिन्यूएबल्स पे शिफ्ट किया नहीं जा सकता, आज उसके लिए एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बदलने की ज़रूरत होगी। और अगर बहुत ज़्यादा जो है आपने लोगों के ऊपर इस चीज़ को शिफ्ट किया या लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है इकोनॉमी में प्राइजेस के ऊपर शिफ्ट किया तो इन्फ्लेशन जो है हाइपर इन्फ्लेशन जैसी स्थिति भी आ सकती है, जिसके कारण अक्सर जो है सरकारें तो बदल ही जाती हैं, तो इसीलिए सरकार भी बहुत तरीके से जो है वो ऑयल के और प्राइसेस को इन सबको कंट्रोल करते हुए चलाना चाहती है और इसको एक लिमिट में रखना चाहती है। जैसे अभी भारत के पास एक ऑप्शन आया कि वो रशिया सीधा ऑयल खरीद सकता है, यूएस ने इसके अंदर कुछ आनाकानी करी, लेकिन अल्टीमेटली इंडिया ने यही कहा कि भाई हम जो है वो ऑयल इंपोर्टिंग नेशन है, हम प्रोड्यूसिंग नेशन तो है नहीं, तो हम कहाँ से गुजारा करेंगे। तो इसलिए इंडिया की बहुत सारी कंपनीज ने टेंडर लिया। अब इंडिया की उन कंपनियों को मुसीबत है थोड़ी कि जिनके ऑलरेडी बहुत सारे, जैसे रिलायंस है तो उसका बहुत सारा काम यूएस में है ऑलरेडी, तो इसके कारण वो रशिया सीधे ऑयल इंपोर्ट नहीं कर सकता। इस 20-25 डॉलर का जो कंसेशन हमको मिल रहा है रिसेंटली, तो उसमें रिलायंस नहीं था शामिल खरीदने में। तो एज अगर आप ये देखेंगे एशिया जो है, एशिया में जापान हो गया, कोरिया हो गया, वो सबसे ज़्यादा इफेक्टेड है क्योंकि उनकी ऑयल की ज़रूरत जो है वो बहुत ज़्यादा है। फिर एक बात देखते हैं कि ये ना इतनी आसान हैबिट नहीं है किक करना, it's a expensive habit to kick, क्योंकि ये बात बोली जाती है कि if it took five decades की अगर आज से आज हमें 50 साल लगते हैं for oil shares in the global energy mix to fall from 45% to 31%, कि हम 45 से उसे 31 लेके आएँ, तो भी ये वो ओपन क्वेश्चन है दुनिया के सामने कि हम जो नेट जीरो वाला हमारा गोल कार्बन न्यूट्रलिटी का है वो कैसे अचीव करेंगे over all over the world. तो यही समझने की चीज़ है कि motorist switch to electric vehicles, ये लगभग सबसे पॉजिटिव न्यूज़ है कि लोग ईवी पे शिफ्ट हो रहे हैं और आज हमें ये देखने को मिलता है। पैसेंजर व्हीकल्स जो है are the sector in which जो सबसे ज़्यादा ऑयल डिमांड करता है, उसको कैसे हम कंट्रोल करेंगे, कंज्यूम करता है लगभग one quarter of the oil जो वर्ल्ड वाइड यूज़ होता है। और साथ ही साथ ऑयल इंटेंसिटी जो है कहीं ना कहीं ये आपको देखने को मिलेगा कि वो over the period of time कम होगी, लेकिन अभी बढ़ने वाली है अगले कुछ सालों तक, और फिर उसके बाद वो डिक्लाइन पे आना शुरू होगी जब रिन्यूएबल्स पे अच्छी खासी जनता जो है वो शिफ्ट कर जाएगी। और ये डेवलपिंग नेशंस के लिए थोड़ा मुश्किल होने वाला है। जैसे एशियन इकोनॉमी को अगर आप देखते हो तो वो डेवलपिंग इकोनॉमी है, कहीं ना कहीं हमारा देश है और बाकी जो है हमारी साथी कंट्रीज़ हैं, उनके लिए इतना आसान नहीं होगा इस ऑयल क्राइसिस से निकलना या इस जो है ऑयल की डिपेंडेंसी के ऊपर से निकलना। तो इसीलिए ये बात है कि जो राइजिंग डिमांड है for oil in Asia plus the fact that key sectors जैसे शिपिंग है, एविएशन है, फ्राइट है, पेट्रोकेमिकल्स है, एग्रीकल्चर है, ऑटो सेक्टर है, ये सब चीज़ों को स्विच करना इतना आसान नहीं है और लॉन्गर टर्म में कहीं ना कहीं हमारी जो डिपेंडेंसी है वो ऑयल पे बनी रहेगी। इसका अल्टीमेट असर सीधा कंज्यूमर पे आता है क्योंकि जैसे ही ऑयल के प्राइस बढ़ते हैं ओवरऑल इन्फ्लेशन बढ़ता है, at the end of the day consumer को उसे चुकाना पड़ता है। हमारी जॉब से लेके हमारी इन्फ्लेशन और हमारी पॉकेट पे सीधा असर जो है वो crude oil के बढ़ने या घटने से पड़ता है, इस बात को हमें मान लेना चाहिए। और इस चीज़ को लेके अब ज़्यादा कुछ नहीं किया जा सकता कि कंट्री जो है वो कोशिश करे कि जितना जल्दी सोलर पे हम शिफ्ट करें, जितना जल्दी हम हमारी जो डिपेंडेंसी है वो ऑयल पे कम करने की कोशिश करें, ईवी के अडेप्टेबल जो है आस्पेक्ट को बढ़ाया जाए, कंसेशन दिए जाएँ, रिबेट्स दिए जाएँ ताकि इन चीज़ों को ज़्यादा चुना जाए और साथ ही साथ जितना हो सकता है आत्मनिर्भर हुआ जाए, ये बड़ा ज़रूरी है। तो शुक्रिया, I hope कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इसमें दी गई जानकारी अगर आपकी कहीं से भी अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा भी बढ़ाती है तो do share this video and also subscribe the channel and hit the bell icon ताकि आपको ऐसे वीडियोस और मिलते रहें। ऑल्सो कमेंट कि हमें क्या और ऐसे वीडियो बनाने चाहिए।